बाई गुजराच्चा हमने एक मांगा था एक की साथ एक फिरी भेद दिया देखिए वो रंडवा है मैं कुआ रहा हूँ मत छेडों किसानों को लड़ना मुश्किल होगा ऐसा इतिहास लिखेगा किसान के सरकारों को पढ़ना मुश्किल होगा यूटूब पर काफी सेंशेशनल है हरेंदर विकलांग अपनी बात को बड़ी बेवाकी से रखते हैं और आप तो इनकी सेल्फी भी लोग आगे दूर दूर चा किछवा रहे हैं इनी से बात करते हैं कि इस तीन कानून बिल पर उनकी क्या राए है ताव राम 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 के बालक जाहर है तो इसमें तो खुशी की बता prawd दूटू सब्सक्रा की कानून बिल है उस पर सरकार जूगने को तियार नहीं और भी जुकने को तियार लिम्ते गा चिंता मत करो विल वापसी तो घर वापसी बेल वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं घर बेब बच्चे तो याद करती होंगे बच्चों की आद नालती साधि ना करी इसाँ यह था जब तक सरकार चाहे सरकार की मरजी है चार दिन में खतम करे चार साल में खतम करे या चार सो साल में खतम करे कानून वापस कराकर घर जाएंगे कानून में ऐसी क्या खामियां हैं कानून में अच्छाई क्या है यह आप बताओ अरे कंपनी आएगी बहार से लोगों के खेत किराय पे लेगी इखटा पैसा देगी अगर किसान को खेती में कुछ नुकसान होता तो कंपनी देखेगी दिक्कत क्या है कालिक का किसान का पहले ही एक छला दे दिया हाडू इसके अंदर से लिगड़ेगा तो ठीक वरना तो बेकार और दूसरी चेज इसी कानून का एक एफेक्ट मद्यपरदेश में आया भी उसने फसल बोई माल लेके भग गई अब किसके फुपा को फुपा कहें बाई हम तो किस पास दो भीगे जमीन है इसके पास पांच भीगे है इसके पास दस भीगे है सब को एक जगे मिला के फारम बना देगा और जब दस साल बाद हम पुछेंगे हमारी जमीन कहां है वो ही नहीं दोसरी चीज हमें हमें तो फाइदा हो ली रहा बढ़िया प्धिकरने जाओगा वो फाइदे के लिए होगा नुक्सान के लिए गुजराच से जो लोग आए हैं दो लोग वो कबजा कर रहे हैं क्या पूरे उस पर बाई गुजराच से हमने एक मांगा था एक की साथ एक फिरी भेदिया और भेदिया तड़ी पार है तो अब उससे परेसान है थोड़े से लड़ना मुस्किल होगा ऐसा इतिहास लिखेगा किसार के सरकारों को पढ़ना मुस्किल होगा अभी भी इतनी उमर में भी इनके पास इतना जोश और खरोश है इनका कहना है कि किसान कहीं भी नहीं डरेगा ना जुकेगा जुकना है तो सरकार को जुकना है ये तीनों कानून बिल पूरी तरिके से किसान के खिलाफ है इनका आरोप है कि किसानों को मजदूर बनाने की कोश यह बहुत बड़ी साजिस है इस साजिस से किसान नहीं आने वाले और किसान अपने हक लेकर ही रहेंगे अंशुमन यादब न्यूजबर्ल इंडिया गाजिपूर दिल्ली